हमने lesson number lesson number four की सारी एक्सरसाइज सॉल्व कर दी राइट तो अब हम सॉल्व करेंगे worksheet number five on page number twenty nine पहले तो पढ़ लेते कि क्या है। क्या है? First exercise look at the picture and fill in the blanks choosing from the pronouns given in brackets. यहाँ पे ब्रैकेट्स में जो प्रोनाउंस दिए गए उसको पिक्चर में देख के चूज करना है, ठीक है। First, dash is a doctor. Doctor lady भी हो सकते हैं और जेंट्स भी, राइट। लेकिन यहाँ पे पिक्चर में क्या दिया गया है? जेंट्स डॉक्टर, यानी कि बॉय है, तो बॉय के लिए हम क्या यूज करते हैं? ही। तो क्या आएगा answer? He is a doctor, right. Okay, next, dash is a lion. तो क्या आएगा उसका आंसर? लायन के लिए हम क्या यूज करते हैं? It, right. तो इट के, लायन के, लायन एक एनिमल है, तो एनिमल्स के लिए हम क्या यूज करते हैं? इट। तो आंसर क्या आएगा? It is a lion, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा? इट, वो हमारा आंसर हो गया। Next, third, dash is a pen. यहाँ पे पेन दी गई है, वो एक थिंग है, तो थिंग के लिए हम क्या यूज करते हैं? थिंग के लिए ही यूज होता है कि इट? यस, इट। तो आंसर क्या आएगा? It is a pen. Next, dash is a teacher. अभी टीचर, जैसे कि मैं भी आपकी टीचर हूँ, मैं लेडी हूँ, और यहाँ पे फिगर में मैन दिया है, तो आप क्या लिखोगे? ही या शी? ही। तो क्या आएगा? He is a teacher, right. Next, dash is a ball. Ball एक चीज का नाम है और चीज के लिए हम क्या यूज करते हैं? थिंग के लिए ही या it? It, right. The answer is it is a ball. पता चला? अब हम सॉल्व करेंगे exercise B. Complete the sentences with pronouns given below. हमें जो प्रोनाउंस दिए गए उसका यूज करना है। यहाँ पे ब्रैकेट में टू लिखा है, इसका मतलब ये नहीं कि हमें लिखना है आई ब्रैकेट में टू। आई ब्रैकेट में टू का मतलब है कि यहाँ पे जितनी फिल इन द ब्लैंक्स है उसमें से दो में आंसर आएगा I. Okay, first, dash am a boy. अब मैं अपने लिए बात करूं तो क्या बोलूँगा? I am a boy. तो आंसर क्या आएगा? I, right.
Next, Sanchita and I play together. Dash also go to school together. अब सोचो, मैं और संचिता साथ में आ, खेलते हैं और साथ में स्कूल जाते हैं, तो हम संचिता और आई की जगह पे यूज करेंगे we. Okay, तो क्या आएगा? Sanchita and I play together. We also go to school together. Rimi and her neighbours celebrate Diwali and burn crackers. आप भी दिवाली में क्रैकर्स बर्न करते हो ना, वैसे ही रिमी और उसकी नेबर्स, नेबर्स यानी आसपास में रहने वाले, तो वो लोग दिवाली इस तरीके सेलिब्रेट करते हैं। तो इसमें आप आ, किसी और के बारे में यानी थर्ड पर्सन के बारे में बात कर रहे हो, उसमें ना आप है ना मैं हूँ, सही है? तो आंसर क्या आएगा? They. Rimi and her neighbours celebrate Diwali, they burn crackers. ठीक है। Next, John is my friend, dash is a scientist. इसमें क्या आएगा? जॉन मेरा दोस्त है और वो साइंटिस्ट है। जो लड़के के बारे में बात हो रही है, जॉन के बारे में, तो आंसर क्या आएगा? He, right? He is a scientist. Next, my sister eats my chocolate, dash is a naughty girl. अभी लड़की के बारे में बात हो रही है, उसकी बहन के बारे में जो उसकी चॉकलेट खा गई है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे क्या आएगा? She is a naughty girl, क्योंकि उसने उसकी बहन की चॉकलेट खा ली, right? Next, can dash help me with my homework. तो आप किसी को हेल्प के लिए पूछ रहे हैं, यानी आप आपके सामने जो खड़ा है तो आपके सामने जो आप पॉइंट आउट करके किसी को बोल सकते हो, उसके लिए क्या यूज होता है? यू। तो आंसर क्या आएगा? Can you help me with my homework, right? Okay, next, Surbhi is a good girl, dash goes to school every day. ऐसे ही हमने एक एक्सरसाइज में भी देखा था, तो उसमें क्या था? सुरभि के बारे में बात हो रही है कि जो रेगुलर स्कूल जाती है, तो आंसर क्या आएगा? She, right? Surbhi is a good girl, she goes to school every day.
अभी next, Osman lives in Delhi. Dash has a big bungalow. Osman Delhi में रहता है और उसके पास बड़ा बंगलो है। तो ओस्मान के बारे में ही बात हो रही है, तो आंसर क्या आएगा? He. Osman lives in Delhi, full stop. फिर he has a big bungalow. My dog is very cute. Dash has a brown furry body. उसका ये डॉग के बारे में बात हो रही है कि मेरे पास एक वेरी क्यूट डॉग है, मेरा डॉग है वो वेरी क्यूट है और उसके, उसके शरीर पर ब्लू ब्राउन फरी बॉडी यानी फर, अ, रुई जैसे ब्राउन कलर के उसके ऊपर उसकी बॉडी पे ऐसे बाल है। तो डॉग के बारे में बात हो रही है, इसलिए आंसर क्या आएगा? It. Okay, next, Paul and his parents are going to city. Dash wants to buy a new clothes. क्या है? पॉल और उसके पेरेंट्स सिटी में जा रहे हैं। They, uh, dash wants to buy new clothes. अभी उसमें आप, uh, आप सिटी में नहीं जा रहे, पॉल और उसके पेरेंट्स जा रहे हैं, यानी आंसर क्या आएगा? दे। ठीक है, Paul and his parents are going to the city. They want to buy new clothes. This is my room. Dash share it with my sister. ये मेरा रूम है और मैं मेरी बहन के साथ शेयर करती हूँ, ऐसा बोलेंगे, इसलिए आंसर क्या आएगा? I. This is my room. I share it with my sister. Next, this is a pen. Dash is my favourite pen. अभी ये पेन के बारे में बात हो रही है, ये पेन है, ये पेन है और ये मेरी फेवरेट पेन है, तो पेन के बारे में बात हो रही है, इसलिए आंसर क्या आएगा? इट। ठीक है, this is a pen, it is my favourite pen.